लोकसभा से पहले मध्य प्रदेश, राजस्थान समेत पांच राज्यों में चुनावी शंखनाद हो चुका है। मध्य प्रदेश में सत्रह नवंबर को वोटिंग होगी। एक और जहां तारीखों का ऐलान हुआ तो दूसरी ओर भाजपा ने एमपी में चौथी लिस्ट भी जारी कर दी, जिसमें सूबे के मुखिया शिवराज सिंह चौहान का नाम भी शामिल है। उन्हें सीहोर जिले के बुधनी सीट से टिकट मिला है, लेकिन टिकट मिलने के बाद शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश से उत्तराखंड के लिए रवाना हो गए, जहां उनका कूल अंदाज देखने को मिला। ऐसा लग रहा जैसे मानो वो एकांतवास में चले गए हों, जहां चुनाव और अपने भविष्य का चिंतन कर रहे हैं। वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे ऋषिकेश में शिवराज सिंह चौहान गंगा नदी के किनारे एक पत्थर पर दिख रहे हैं। उनके हाथ में किताब है और वहां वो एकांत में चिंतन करते दिखाई दे रहे हैं। इसे लेकर शिवराज सिंह ने सोशल साइट एक्स पर एक पोस्ट भी लिखा। शिवराज सिंह ने लिखा कि मां गंगा भारतीय संस्कृति का पुण्य प्रवाह, यही संस्कृति भौतिकता की अग्नि में दग्ध विश्व मानवता को शाश्वत शांति के पथ का दिग्दर्शन कराएगी। चुनाव से पहले शिवराज सिंह चौहान का ये कूल अंदाज सियासी गलियारे में चर्चा का विषय बना हुआ है। बता दें कि मंगलवार और बुधवार को शिवराज सिंह चौहान हरिद्वार और ऋषिकेश में रहेंगे। इस दौरान वो कई लोगों से मिलेंगे। बता दें कि चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही मध्य प्रदेश में नौ अक्टूबर से आचार संहिता लग गई है। आचार संहिता लगने के बाद सीधी में उनका आखिरी कार्यक्रम था। इसके बाद सीएम सरकारी कार्यक्रमों में हिस्सा नहीं लेंगे, अब वो सिर्फ पार्टी के कार्यक्रमों में शामिल होंगे। शिवराज सिंह ने कहा कि उत्तराखंड में एकांतवास में चिंतन के बाद लौटने पर चुनावी अभियान पर लग जाएंगे। गौरतलब है कि एमपी में सत्रह नवंबर को वोटिंग है, वहीं इक्कीस से तीस अक्टूबर तक प्रदेश में नॉमिनेशन होगा और तीन दिसंबर को नतीजे आएंगे।